तो स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। और आज की हम अपनी इस वीडियो में प्रोनाउन के जो हम डिटेल स्टार्ट की थी उसकी थर्ड पार्ट हम करने वाले हैं। और इस वीडियो के अंदर हम करेंगे डिस्ट्रीब्यूटिव केस या डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन। ओके, जो अब तक हमने कर लिया है इंट्रोडक्शन कि प्रोनाउन क्या होता है, a word used in a place of a noun, यानी नाउन की जगह पे आने वाले को प्रोनाउन कहते हैं। प्रोनाउन को हिंदी में कहते हैं सर्वनाम, जैसे हम संज्ञा सर्वनाम कहते हैं, संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्द को सर्वनाम कहते हैं। As we say in English कि भैया एक word, a word used in place of a noun is called pronoun. Okay, तो ये इंट्रोडक्शन हम तीसरी बार देख रहे हैं ताकि भाई हमारे दिमाग में ये चीज रहे, प्रोनाउन कहते हैं किसको। ओके, वर्किंग क्या रहेगी प्रोनाउन की? वर्किंग वही जो नाउन काम करता आया है वही प्रोनाउन काम करेगा। नाउन क्या काम करता है? नाउन पांच काम करता है english grammar में, और वही सेम प्रोनाउन काम करेगा। जैसे पांच काम कैसे? एक सब्जेक्ट बनने का, एक ऑब्जेक्ट बनने का, एक प्रीपोजिशन ऑब्जेक्ट बनने का, एक सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का और एक ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का, और यही सेम काम प्रोनाउन करेगा। ये चीज मैं आप लोगों को बार बार ये बता चुका हूं, और हर एक बच्चा जिसने बेसिक से क्लास लगाई है वो ये जानता होगा कि सब्जेक्ट किसको कहते हैं, ऑब्जेक्ट किसको कहते हैं, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट किसको कहते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट किसको कहते हैं। बस ये वाली चीज उसे नहीं पता क्योंकि मैंने अभी तक करवाई नहीं है। ओके, अब अपना अगला चैप्टर मतलब कि आगे का कॉन्सेप्ट करते हैं अपना स्टार्ट। ओके, यहाँ पर है टाइप्स ऑफ प्रोनाउन कि टाइप्स कितने हैं, कितने प्रकार के प्रोनाउन होते हैं। देखो अब तक हमने personal pronoun, possessive pronoun, reflexive pronoun, emphatic pronoun, ये चार टाइप के प्रोनाउन हम कर चुके हैं। पर्सनल के अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि इसमें तीन टाइप के पर्सन होते हैं, तीन टाइप के पर्सन होते हैं, first person, second person, third person. फिर मैंने आप लोगों को पोसेसिव प्रोनाउन बताया था। यहाँ पर मैंने आपको पोसेसिव एडजेक्टिव और पोसेसिव प्रोनाउन के बीच में भी फर्क बताया था, कहाँ कैसे लगेंगे, कैसे हम पहचानेंगे। फिर हमने रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को देखा था। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जैसे आई करने वाला, आई करने वाला और आई के ऊपर वो एक्शन हो जाए तो इसके लिए क्या लगाते हैं, my self लगाते हैं। ओके, और एम्फेटिक प्रोनाउन बताया था। एम्फेटिक प्रोनाउन भी सेम ये my self ही होता है, लेकिन डिफ्रेंशिएट हम कैसे करेंगे रिफ्लेक्सिव और एम्फेटिक को, ये भी हम सब डिस्कस कर चुके हैं अपनी पिछली वीडियोस के अंदर। और जिन्होंने नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिए, एक अलग से प्ले लिस्ट मैंने बना रखी है ताकि आपको ढूंढने में कोई परेशानी ना हो।
और आज हम ये चार हो चुके हैं और आज हम अपना Distributive Pronoun करने वाले हैं। देखिए अब, अब तक तो मैं दो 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 करवाए थे, मैंने पर्सनल और पोसेसिव दोनों एक साथ करवा दिए थे, रिफ्लेक्सिव और एम्फेटिक मैंने दोनों एक साथ करवा दिए थे। लेकिन अब जो कॉन्सेप्ट है थोड़ा हैवी हो रहा है, चीज़ें हैं वो एक वीडियो में कवर नहीं हो पाएंगी, तो सोचा एक एक करके चीज़ें करते हैं ताकि बच्चे को समझ में आ जाए। तो स्टार्ट करेंगे हम अपना Distributive Pronoun। सबसे पहले डिस्ट्रीब्यूटिव का मतलब क्या होता है? डिस्ट्रीब्यूट करना यानी बांटना। ओके, बांटना, इसका मतलब है बांटना। एक एक करके बात करेगा ये, क्लियर। यहां पर Distributive Pronoun, यहां पर आप देख सकते हैं each, either, neither, every, none etcetera, ये भी होते हैं। ओके, ईच आ गया ना सब इसमें। ओके, तो यहां पर आपके सामने ये कि सेंटेंस लिखा हुआ है और यहां पर एक रूल लिखा हुआ है। मैंने जब अपना पढ़ाने का ये स्टार्ट किया था, यानी कोर्स मैंने स्टार्ट किया था english grammar का, तो मैंने आप लोगों को कहा था कि कोई भी रूल नहीं करवाने वाला। तो आज कैसे करवा रहे हो सर? तो ये रूल नहीं है, एक तरीके से ये कॉन्सेप्ट से ही चीज़ें बनी हुई हैं जो बुक्स में हमें लिखी हुई मिलती हैं कि ईच आ जाए, ईदर आ जाए, नाइदर आ जाए, उसके साथ प्लस यानी मतलब कि उसके साथ ऑफ प्रीपोजिशन लगी होगी और ऑफ प्रीपोजिशन के बाद नाउन आ रहा होगा तो उसे प्लूरल लिखेंगे, जो वर्ब आएगी वो सिंगुलर में जाएगी, फिर उसके बाद प्रोनाउन आएगा, यहाँ पर एडजेक्टिव यानी पोसेसिव टाइप का जो एडजेक्टिव आएगा वो सिंगुलर आएगा। कैसे आएगा, क्यों आएगा, ये सारी चीज़ें आज लोग आपको मैं इस वीडियो के अंदर समझाऊंगा। ये रूल कैसे बना है वो चीज़ हम समझेंगे, बेसिक हम जानेंगे ताकि आप लोगों को ये रूल नहीं, आपको कॉन्सेप्ट याद हो जाए। ओके, तो पहला सेंटेंस जो हमारे सामने है, पहले इसको ब्रेक कर लेते हैं। ब्रेक करने की शुरुआत मैंने आप लोगों को कैसे कही है कि वर्ब से हम देखेंगे कि वर्ब क्या है इसमें। वर्ब है हैव, तो ये होगी हेल्पिंग वर्ब। सबमिटेड क्या है, ये है मेन वर्ब। ओके, पहले तो आप लोगों को इसका मीनिंग समझा देता हूँ। Each of the students of this class have submitted their assignment, यानी इस क्लास के हर बच्चे ने, हर एक बच्चे ने अपना असाइनमेंट सबमिट करवा दिया है। अब यहाँ पर हैव होगी हेल्पिंग वर्ब, सबमिट होगी, सबमिटेड होगी मेन वर्ब, और ये सबमिटेड करने का काम कौन करेगा, सब्जेक्ट करेगा। अभी सब्जेक्ट के ऊपर बाद में जाएंगे क्योंकि बच्चा यहाँ पर इसके ऊपर भागने की कोशिश करेगा कि सर ये स्टूडेंट्स है इसका सब्जेक्ट। तो मैंने कहा एक मिनट रुक जाओ बच्चे, एक मिनट रुक जाओ, अभी ये जो है सब्जेक्ट स्टूडेंट्स नहीं है। थोड़ा सा ब्रेक कर लेते हैं चीज़ों को। ऑफ क्या है, प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, तो क्लास बनेगा प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। This क्या है, एक नाउन के बारे में बता रहे हैं। क्लास क्या है, एक नाउन ही तो है। एक नाउन के बारे में कुछ भी बता दे, कलर बता दे, इशारा कर दे, कुछ भी कर दे, कुछ भी बता दे, तो उसको हम कहते हैं एडजेक्टिव। तो ये है एडजेक्टिव, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव कहते हैं इसको।
फिर यहाँ पर एक और प्रीपोजिशन है, ये रही प्रीपोजिशन, और इसके बाद ये स्टूडेंट्स इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा, तो ये बन गया प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। और दा क्या है, आर्टिकल है। सबमिटेड, क्या सबमिट कर दिया उन्होंने, उन्होंने सबमिट कर दिया असाइनमेंट, तो असाइनमेंट क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। क्लियर। और यहाँ पर ये जो वर्ड है वो इसके ऊपर क्या कर रहा है, पोसेसिव, मतलब अधिकार जता रहा है उनका असाइनमेंट, तो ये है possessive adjective. I hope so ये चीजें आप लोगों को इतनी तो पता होंगी, और इतनी बार मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिया है कि जब सब्जेक्ट और वर्ब ये दोनों का तो पेयर आना हंड्रेड परसेंट जरूरी है। वर्ब आएगी तो उसके लिए सब्जेक्ट आएगा और सब्जेक्ट आएगा तो उसके लिए वर्ब आएगी ही आएगी। तो यहाँ पर हमने देखा कि है हेल्पिंग वर्ब है, सबमिटेड मेन वर्ब है, तो इनको अभी तक अपना ऑब्जेक्ट नहीं मिला, मतलब सॉरी सब्जेक्ट नहीं मिला। तो सब्जेक्ट क्या होगा, एक ही वर्ड हमारे पास बचा हुआ है, वो है ईच। तो ईच क्या बनेगा, ईच बनेगा सब्जेक्ट। अब काफी सारे बच्चे ये सोचेंगे कि सर ईच कैसे सब्जेक्ट हो सकता है, मैं कहा क्यों नहीं हो सकता। ईच क्या है, ईच एक प्रोनाउन है, ईच एक, अरे क्या हो रहा है, ईच एक क्या है, प्रोनाउन है। प्रोनाउन का काम क्या होता है, जो अभी मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया, अच्छा मैंने यहाँ सिर्फ कर दिया। प्रोनाउन का काम क्या होता है, जो नाउन का काम होता है, और नाउन क्या काम करता है, पांच काम करता है, और उसमें एक सब्जेक्ट बनने का भी है, तो ये सब्जेक्ट बन सकता है। भैया प्रोनाउन है तो किसको रेफर कर रहा है, प्रोनाउन है तो रेफर स्टूडेंट्स को कर रहा है। ये लो भाई, यानी ईच ऑफ स्टूडेंट्स, यानी प्रत्येक बच्चा, यहां से ये स्टूडेंट्स को रेफर करने वाला प्रोनाउन हो गया यहाँ। तो यहां पर ये प्रोनाउन इस नाउन की रिपीटिशन को रोक रहा है और साथ ही साथ, अ, यहां पर सब्जेक्ट का भी काम करेगा। क्लियर यहाँ पे। तो ये ईच आया, ईच का मतलब होता है प्रत्येक या फिर कहें हर एक। तो ये एक एक करके बात करता है क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटिव टाइप का प्रोनाउन है। डिस्ट्रीब्यूट यानी एक एक करके बात करना, बांट कर बात करना। और जब हम बांट कर बात करते हैं तो वहां पर वर्ब अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है। तो वर्ब यहां पर क्या आएगी, क्योंकि इसने एक एक करके बात कर ली तो यहां पर आएगी हैज। ये चीज क्लियर होगी। साथ ही साथ एक और चीज भी है यहां पर, यहां पर देयर, भैया देयर क्यों आएगा, भाई हिज आएगा या हर लगा लो। अगर आप लोगों को जेंडर वहां पर पता है, लड़कियों की बात हो रही है तो हर लगाओ, अगर नहीं पता तो प्रेफर इसको कर लो। अब चीजों के ऊपर आते हैं कि ये रूल कैसे बना है, ये चीजें कैसे हो गई हैं। देखो ईच आए, इधर आए, नीदर आए, तो यहां पर आपको रूल मिलेगा कि इसके बाद ओ प्रीपोजिशन लगी होगी और उसके बाद नाउन जो आएगा वो प्लूरल में आएगा। क्यों आएगा प्रोनाउन जो नाउन जो प्लूरल में, उसका रीजन ये है कि ऑफ जो प्रीपोजिशन होती है वो दो काम करती है, एक तो पोसेशन का, एक तो पोसेशन, पोसेशन बोले तो एक तो अधिकार जताने का, और एक जो है वो सिलेक्शन का काम करती है।
क्लियर? एक चीज करते हैं, इस सिलेक्शन को एक बार कर लेते हैं। यहाँ पर ये वाली जो चीज है वो इस सिलेक्शन को बता रही है कि ये प्रीपोजिशन है, ये ईच इन स्टूडेंट्स की एक एक करके बात कर रहा है कि इन बच्चों में से हर एक बच्चे ने, इन बच्चों में से हर एक बच्चे ने अपना काम खत्म कर लिया है। तो ओ प्रीपोजिशन जब सिलेक्शन का काम करती है तो एक चीज बताइए कि आपको सेलेक्ट करना है तो आपको सेलेक्ट करना है तो कम से कम आपके सामने दो चीजें तो होनी जरूरी होंगी। जब आपको सेलेक्ट करना है किसी चीज को तो आपके सामने दो चीजें तो होनी जरूरी होंगी। अगर एक ही चीज आपके सामने है तो सेलेक्ट क्या करोगे भैया, वो तो आपको लेना ही पड़ेगा। जब दो चीजें हो जाती हैं तो दो चीजों को हम कहते हैं प्लूरल। ये रहा प्लूरल। तो यहाँ पर ईच ऑफ द स्टूडेंट्स, इनमें सिलेक्शन हो रहा है, हर एक बच्चे की बात हो रही है, तो ये जो स्टूडेंट्स हैं इसको प्लूरल आना तो जरूरी ही था। तो यहाँ तभी लिखा गया है नाउन के बाद क्या आता है यहाँ पर, मतलब नाउन जो होगा वो प्लूरल में आएगा ऑफ प्रीपोजिशन के बाद, जब भी ये ईच आए, इधर आए ना इधर आए। साथ ही साथ वर्ब सिंगुलर क्यों आएगी, क्योंकि भाई वर्ब जो है वो अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है और सब्जेक्ट क्या है यहाँ पे सिंगुलर है, क्योंकि ईच है वो डिस्ट्रीब्यूटिव टाइप का है और एक एक करके बात करता है। आगे जो प्रोनाउन और जो एडजेक्टिव है वो सिंगुलर क्यों आएंगे, क्योंकि भैया जो सब्जेक्ट होता है उसी के अकॉर्डिंग तो चीजें लगाई जाएंगी। यहाँ पर सब्जेक्ट आपका सिंगुलर बैठा है तो हीज आया यहाँ पर। इतनी चीज क्लियर होगी अपने सामने। तो ये तो था आपके सामने एक छोटा सा एग्जाम्पल। इसके बाद हम अच्छे से इस कॉन्सेप्ट को करने वाले हैं। अब एक और चीज करते हैं, यहां अगर मैं ऑल स्टूडेंट्स कर दूं, ऑल स्टूडेंट्स कर दूं और बाकी का बाकी सेंटेंस सेम लिख दूं तो क्या होगा सर, क्या फर्क पड़ जाएगा? मैंने कहा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये ऑफ प्रीपोजिशन है, यहां पर ये सिलेक्शन का नहीं है, पोसेशन का काम कर रही है, मैं बता रहा हूं आपको। ओके, यहां पोसेशन का काम कर रही है, लिख देता हूं। अब मैंने कहा कि अगर ऑल स्टूडेंट्स कर दें और इसके बाद बाकी का बा, ये जो बाकी सेंटेंस है वो सेम लिख दें तो क्या फर्क पड़ेगा? मैंने कहा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेस का फर्क आ जाएगा। यहां पर आप एक जस्ट सिंपल एक बात बोल रहे हैं कि सभी के सभी बच्चों ने अपना काम या फिर अपने कहें कि अपना असाइनमेंट जमा करा दिया है। यहां पर all, all students of the, या फिर ऐसे भी लिख सकते हो all of the students of this class have आएगा फिर वो, क्योंकि ऑल जो है वो बहुत सारों को बताता है तो हैव आएगा। हैव सबमिटेड देर का देर आएगा असाइनमेंट। अब यहां पर फर्क क्या है इन दोनों सेंटेंस में, देखो ये चीज मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। एक जो मैंने आप लोगों को एडजेक्टिव का जो मैं बेसिक करवा रहा था तो वहां पर मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था। खाली सिर्फ स्ट्रेस का, सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेस का ही फर्क है। ये जो ईच है स्ट्रेस दे के बात करता है कि हर एक बच्चे ने काम खत्म कर लिया। कहने को तो ये भी कह सकते थे कि सभी बच्चों ने काम खत्म कर लिया, लेकिन आपने सभी ना कहकर हर एक बच्चे के ऊपर कहा, यानी प्रत्येक बच्चे के बारे में बताया, यानी स्ट्रेस डालकर बताया।
खाली सिर्फ इसमें स्ट्रेस का ही फर्क है। तो ईच ऑफ द स्टूडेंट्स कहो या ऑल ऑफ द स्टूडेंट्स कहो, बात सेम है, लेकिन सिर्फ इसमें फर्क आता है स्ट्रेस का। और यहाँ पर ईच जब आ जाता है तो वर्ब का बड़ा ही हमें ध्यान रखना होता है, हैज आएगी या फिर जो भी वर्ब लिखी होगी उसके अकॉर्डिंग, मतलब जो टेंस लिखा होगा वहां पर सिंगुलर प्लूरल आपको देखना होगा, एडजेक्टिव आपको देखनी होगी। दूसरी बात, यहाँ पर अगर ओ प्रीपोजिशन लिखी है, स्टूडेंट लिखा है, तो आपको ये सही करना होगा, यानी यहाँ पर जो नाउन लिखा होगा वो सिंगुलर लिखा होगा तो आपको सही करना है। तो एक सेंटेंस में काफी सारी चीजें हो गई यहाँ पे। Each of the students of this class has submitted his assignment. Okay, तो ये रूल कैसे बना ये आपको समझ में आया। आओ जरा अब बात करते हैं थोड़ा सा डिटेल से। ये तीन सेंटेंस को बाद में करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को अगर वो चीजें सीखनी है, ईच, ईदर, नाइदर, इन तीनों को समझना है तो आपको ये तीन कॉन्सेप्ट, तीन कॉन्सेप्ट क्या तीन वर्ड और समझने होंगे, नन, एनी और ऑल। एक एक करके बात करेंगे हम इन तीन तीनों की या इन छह छह के छह की। तो ईच जो है वो किसके लिए लगता है? ईच जो है वो दो के लिए और दो से ज्यादा के लिए लगाया जाता है। जैसे अगर मेरी क्लास में मैं सपोज एक क्लास लेके बैठा हूं यहां पर और इसमें पांच बच्चे हैं और एक बाहर से कोई इंसान आता है और मुझे कहता है कि सर इस क्लास में कितने बच्चे जो हैं वो फ्लुएंट इंग्लिश बोल लेते हैं, कोई अटकता नहीं है, तो मेरा सन, मेरा जो जवाब होगा मैं ये कहूंगा ईच ऑफ देम। मेरा वो जो जवाब होगा वो ईच ऑफ देम होगा या ऑल ऑफ देम भी कह सकता हूं मैं। वही बात आती है कि ईच ऑफ देम में मैंने स्ट्रेस डाल दिया, ऑल ऑफ देम में मैंने स्ट्रेस नहीं डाला, तो ये ऑल हो गया। ओके, अब सपोज मेरी क्लास में दो ही बच्चे हैं, तो दो बच्चों में एक बाहर से कोई स्टूडेंट आता है और कहता है सर मुझे एक बच्चा बाहर लेके जाना है, मुझे एक बच्चा बाहर लेके जाना है, तो मैं क्या कहूंगा? मैं कहूंगा भाई ले जाओ, कोई भी ले जाओ तुम, मतलब कि चाहे ये ए लिख देता हूं या बी लिख देता हूं, चाहे वो ए ले जाओ चाहे वो बी ले जाओ, आपकी इच्छा, कोई भी ले जाओ। तो मैं ये कहूंगा you can take either of them, you can take either of them, मतलब कोई भी ले जाओ लेकिन लेके जाओ एक। तो ये ईदर जो होता है वो दो में से एक के लिए यूज किया जाता है, कोई सा भी ले जाओ। अब अगर पांच बच्चे होते, अगर उसमें से अगर कोई आता बाहर से और कहता है सर मुझे एक बच्चे को लेके जाना है, तो वहां लगाता हूं एनी ऑफ देम, क्योंकि दो से ज्यादा के लिए लगाया जाता है एनी। क्लियर? तो ये हो गया आपके सामने, ईच हो गया, ईदर हो गया, एनी हो गया, ऑल हो गया। ये नाइदर और नन को अभी समझेंगे हम इसको। नाइदर जो होता है वो दो से दो के लिए यूज होता है, दो में से कोई भी नहीं, एक ये चीज। नन दो से ज्यादा के लिए यूज होता है, दो से ज्यादा के लिए मतलब कोई भी नहीं।
I hope so आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। ये चीज़ें लिखनी है आप लोगों को कि भैया कौन सी चीज़ें कहाँ यूज़ होती हैं, कैसे उनका यूज़ किया जाता है। अब आओ सेंटेंस को करते हैं। सेंटेंस पहला है, Mister Sharma has three sons but neither of them has any merit. तो यहाँ पर अगर मैं कहूँ इस सेंटेंस को ब्रेक करने की, तो ब्रेक क्या करेंगे इसमें, सबसे पहले वर्ब पे जाएँगे, तो ये हैज जो है वो आपके सामने है मेन वर्ब। सर ये हैज कैसे मेन वर्ब होती है, तो जरा आइए आप लोगों को मैं हैज से मिला देता हूँ। मैंने आप लोगों को बी की फॉर्म बताई हुई है, यहाँ पर लिख देता हूँ, डू की भी फॉर्म बताई हुई है और एक हैज की भी फॉर्म बताई हुई है मैंने। हैज नहीं है यहाँ पर, हैव आना था, सॉरी एक मिनट मैं इसको रफ कर देता हूँ, और ये सारा ही गया। ओके फिर से लिख लेते हैं, कोई बात नहीं। बी की फॉर्म, डू की फॉर्म और हैव की फॉर्म कैसे चलती हैं ये तो हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। इज, एम, आर, बी, ये जो होती है वो बी की फॉर्म होती है। सेकंड फॉर्म इसकी क्या चलती है, वोज, वर चलती है। थर्ड फॉर्म क्या चलती है इसकी, बीन चलती है। इसकी एक और फॉर्म होती है वो होती है बीइंग, वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी कहता हूं। फिर डू की फॉर्म क्या होती है, डू की फॉर्म पहली होती है डू या फिर कहें डज। मैं बता चुका हूं do plural के लिए और डज सिंगुलर के लिए। इसकी सेकंड फॉर्म होती है डिड, इसकी थर्ड फॉर्म होती है डन, और एक वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी चलती है डूइंग। अरे डूइंग है ये। ऐसे ही ये हैव की भी फॉर्म होती है। हैव की फॉर्म कौन सी होती है, हैज, हैव, ये सिंगुलर के लिए, प्लूरल के लिए। इसकी सेकंड फॉर्म होती है हैड और इसकी थर्ड फॉर्म होती है हैड, और इसके साथ भी चलता है हैविंग। हम समझेंगे कहाँ ये हैविंग यूज करते हैं, कहाँ दो बार हैड हैड आता है, बट इतना समझ लो ये चीज है। ये तीनों की तीनों की चीजें, ये तीनों चीजें वो हेल्पिंग वर्ब भी बन सकती हैं और मेन वर्ब भी बन सकती हैं। तो सर क्या तीनों वर्ब जो हैं वो हेल्पिंग वर्ब बन सकती हैं और मेन वर्ब बन सकती हैं? तो क्या ये बी की तरीके से जब ये मेन वर्ब बनती है तो ये लिंकिंग वर्ब बनेगी? मैंने कहा नहीं, लिंकिंग वर्ब बनने की पावर सिर्फ और सिर्फ इस बी के पास है। आपको पता है कि लिंकिंग वर्ब के बाद हमेशा सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं, ये हम कर चुके हैं। हैव जब मेन वर्ब होती है तो इसका मतलब होता है होना, अधिकार, अधिकार का होना, क्लियर, किसी चीज के ऊपर अधिकार होना। अब आओ जरा यहां पर, mister Sharma has three sons, तो यहां पर हैज क्या बनेगा, मेन वर्ब। अब ये शर्मा, मिस्टर शर्मा क्या बनेगा, सब्जेक्ट।
ये सन्स क्या बनेंगे, ये ऑब्जेक्ट बनेंगे और ये थ्री इसको क्वालिफाई करने वाला न्यूमरल एडजेक्टिव बनेगा। बट यहाँ पर कंजंक्शन है क्योंकि दो क्लोज को जोड़ा जा रहा है, ऑफ प्रीपोजिशन है और देम इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, हैज फिर से मेन वर्ब है, एनी मेरिट, मेरिट यहाँ पर इसका ऑब्जेक्ट है और एनी इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है। क्लियर। अब यहाँ पर एक सेंटेंस, एक सेंटेंस के एक वर्ड रह जाता है नीदर। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप लोगों को कराया नाइदर, नीदर नहीं नाइदर, मेरे से बार बार निकल रहा है नाइदर। जो ये नाइदर जो है वो दो के लिए ही यूज किया जाता है, दो में से कोई भी नहीं। तो इस सेंटेंस का मीनिंग ऐसे है कि भैया मिस्टर शर्मा के तीन बच्चे हैं, तीन लड़के हैं और उनमें से किसी के पास भी कोई अच्छा गुण नहीं है। ये मेरिट का मतलब है गुण, विशेषता एक तरीके की। तो मिस्टर शर्मा के जो तीन बच्चे हैं, तीन बेटे हैं, उनमें से किसी के पास भी कोई भी अच्छा गुण नहीं है, कोई गुण है ही नहीं उनके पास। तो बात हो रही है तीन की और नीदर हम लगा के बैठे हैं, तो यहाँ आना क्या है, नन, क्योंकि दो से ज्यादा के लिए हम नन यूज करते हैं। क्लियर हुआ? दो से ज्यादा के लिए कोई भी नहीं, मतलब दो में से ज्यादा है तो पाँच बच्चे बैठे हैं तो पाँचों में से किसी ने भी अपना काम कंप्लीट नहीं किया तो नन ऑफ देम। एक एक करके बात कर लिया। ओके, अब जब आगे चलेंगे तो नन के साथ आपको हैज, हैव भी ही लगा मिलेगा, लेकिन इसको प्रेफर हम हैज ही करेंगे क्योंकि SSC इसको प्रेफर हैज ही करता है, सिंगुलर ही प्रेफर करता है इसको। तो ये हो गया हमारे सामने पहला सेंटेंस। सेकंड सेंटेंस की तरफ चलते हैं। सेकंड सेंटेंस है both of the teams have not scored yet and मतलब not scored any goal yet, मतलब दोनों टीम में से किसी ने भी किसी ने भी गोल नहीं किया है अभी तक। अब एक काम करना है आप लोगों को, ये जो बोथ वर्ड है आप लोगों को सर्च करना है। सर्च कहाँ करना है सर? देखो डिक्शनरी डाउनलोड करिए, तीन डिक्शनरीज हैं जिसको मैं प्रेफर करता हूं, कहता हूं कि आप लोगों के फ़ोन में वो डिक्शनरी होनी चाहिए। इंग्लिश अगर सीखनी है तो वो डिक्शनरी आपके फ़ोन में होनी ज़रूरी है। एक है लॉन्गमैन डिक्शनरी, एक है ऑक्सफोर्ड, एक है कैम्ब्रिज। इन तीनों में से कोई भी एक डिक्शनरी अपने पास रखिए और किसी भी वर्ड में अगर डाउट है वो क्या कर सकता है, उसकी मतलब कि पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या हो सकते हैं, उसको यूज कैसे करते हैं, तो उस डिक्शनरी में लिखिए, वो आपको बताएगा कि भैया इस सेंटेंस, इस वर्ड का यूज इस सेंटेंस में इस तरीके से किया जाता है। जैसे ही आप ये बोथ वर्ड डिक्शनरी में टाइप करेंगे तो वहाँ पर आपको एक चीज लिखी हुई मिलेगी, एक लाइन आएगी, वहाँ पर ये लिखा हुआ मिलेगा कभी भी बोथ को नोट या कहीं नेगेटिव सेंटेंस में यूज नहीं करना है। क्लियर? तो यहाँ पर आपने देखा ये बोथ लिखा हुआ और यहाँ पर ये नोट लिखा हुआ, तो ये तो हो गया गलत भाई, क्योंकि बोथ को हम नोट इस सेंटेंस में बहुत सारा कॉन्सेप्ट है सीखने को।
Both of the teams have not scored scored any goal yet. तो एक तो बोथ को हम नोट के साथ यूज नहीं कर सकते। कुछ होते हैं वर्ड जैसे यट, यट हमेशा नेगेटिव सेंटेंस में आता है, साथ ही साथ ये जो है वो परफेक्ट के तौर पे यूज किया जाता है, परफेक्ट प्रेजेंट परफेक्ट होता है टेंस, वहाँ पर हम इसको यूज करते हैं। तो कुछ वर्ड्स होते हैं, हम धीरे धीरे डिस्कस करेंगे। आज बोथ का हमें पता चल रहा है कि बोथ को हम कहाँ यूज कर सकते हैं और कहाँ यूज नहीं कर सकते। पॉजिटिव सेंटेंस में आएगा। बात टीम की हो रही है, दो टीम्स की हो रही है, क्योंकि दो टीम्स आपस में खेल रही हैं तो गोल ही करेंगी, मतलब एक टाइम में तो दो ही टीमें खेलेंगी आपस में। तो बोथ जिसको दो बताना था, एक्चुअल में इसको दो टीम के बारे में ही लिखना था, लेकिन ये बहुत गलत लगा गया। किसी भी टीम ने स्कोर नहीं किया है, तो आपके सामने यहाँ पे छह ऑप्शन रखे हैं आप, तो करिए कि कौन सा यहाँ पर आएगा। एक एक करके बात करते हैं। तो सबसे पहला जो बच्चे का ध्यान जाता है वो ईच आएगा। सर ईच लगा देते हैं यहाँ पे, each of the teams has not scored any goal yet, ये कर लेते हैं सर, क्योंकि ईच जो है वो दो के लिए लगता है। तो सेम टाइम मेरा एक सवाल होगा वो दो से ज्यादा के लिए भी तो लगता है, तो कैसे हम सामने वाले को ये बता पाएँगे कि टीम जो है यहाँ पर दो की बात कर रहे हैं हम, क्लियर? तो इसलिए ईच नहीं आएगा। ओके, इधर, अरे इधर लगा देंगे, दो में से एक टीम ने स्कोर, स्कोर कर लिया है तो भैया वो तो करवाना ही नहीं ना हमने, तो ये कट गया। ऑल, ऑल तो दो के लिए, दो से ज्यादा के लिए लगता है। एनी, एनी तो भैया दो में से, मतलब दो से ज्यादा हो उनमें से लगता है। नन, नन दो से ज्यादा के लिए लगाया जाता है, तो एक ही बचता ना इधर, तो बोथ कटेगा यहाँ से और यहाँ आएगा नाइदर। एक बार जरा ब्रेक कर लेते हैं। ये प्रीपोजिशन है, ये टीम्स इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, हैव हेल्पिंग वर्ब है, नोट एडवर्ब ऑफ नेगेशन है, स्कोर्ड मेन वर्ब है, गोल ऑब्जेक्ट है, एनी इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, येट एडवर्ब है। क्लियर? तो बोथ यहाँ पर आगे आपके सामने ये सब्जेक्ट है, बोथ कटेगा और इसकी जगह नाइदर आ जाएगा, नाइदर आ जाएगा। ओके, अब कुछ चीजें और करनी है, जैसे किसी भी टीम ने स्कोर नहीं किया है, किसी भी टीम ने स्कोर, ये जो नाइदर है वो डिस्ट्रीब्यूटिव टाइप का एक एक करके बात करता है, तो एक तो ये चीज हैज नहीं, हैव नहीं आएगा, हैज आएगा। दूसरी चीज कि ये नाइदर जो है इसके अंदर नोट इंक्लूडेड है, तो यहाँ पर नोट नहीं आएगा। सेंटेंस क्या बनेगा, neither of the teams has no, has scored any goal yet, not नहीं आएगा क्योंकि नाइदर जो है वो नेगेटिव मीनिंग रखता है, ऊपर वाले सेंटेंस में देख सकते हो। ओके, तो यहाँ से क्या-क्या सीखे हैं, क्या-क्या चीजें हमने सीखी हैं। एक तो बोथ के साथ कभी भी भाई नोट यूज मत करो, नाइदर आ जाए तो नाइदर के साथ भी नोट यूज मत करो क्योंकि नाइदर के अंदर ही नोट इंक्लूडेड होता है। और नाइदर एक एक करके बात करता है तो इसके साथ वर्ब हमेशा सिंगुलर आएगी, इसलिए हैज लगाया मैंने वहाँ पर। तो इतनी सारी चीजें हमने एक सेंटेंस के अंदर सीख ली।
अब जो लास्ट सेंटेंस बचा है उसको अच्छे से करेंगे हम, बहुत बढ़िया सेंटेंस है। तो आपको करना क्या है, वीडियो पॉज करनी है और इस सेंटेंस का मीनिंग आपको निकालना है, हिंदी का, हिंदी का मीनिंग आपको निकालना है। आपको पता होना चाहिए हिंदी का मीनिंग क्या है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स कि भैया दिक्कत क्या करते हैं इसकी हिंदी करने में कर देते हैं। सेंटेंस आसान है, इसका अगर एरर निकालना होगा तो फटदनी निकल जाएगा, आपको पता भी चल रहा होगा क्या एरर है, लेकिन जब तक आप इसका मीनिंग नहीं समझोगे तो व्यर्थ है वो चीज। तो पॉज करिए वीडियो को और मीनिंग निकालिए और फिर हम इसको फिर कंटिन्यू करते हैं। ओके, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने इसका मीनिंग निकाला होगा और मीनिंग जो निकाला होगा उससे पहले एक बार जरा ब्रेक कर लेते हैं। तो राहुल इज ए टीचर और an engineer if not both. तो इज यहां पर मेन वर्ब है, राहुल यहां पर सब्जेक्ट है, ये लिंकिंग वर्ब है। लिंकिंग वर्ब के बाद क्या आते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं। ये रही सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ये रहा सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, एन और ए आर्टिकल है, और इन दो सब्जेक्ट को कॉम्प्लीमेंट को जोड़ने वाला कंजंक्शन है। इफ एक और कंजंक्शन है, ये नोट बोथ एक कटना था यहां पर क्योंकि दो की बात हो रही है टीचर या इंजीनियर की। एक्चुअल में इस सेंटेंस का मीनिंग ये है कि राहुल टीचर है या अध्यापक है, टीचर मतलब वो दोनों ही सेम बात होगी। टीच राहुल या तो अध्यापक है, यहां पर या होता है और का मतलब राहुल या तो अध्यापक है या फिर इंजीनियर है, या फिर इंजीनियर है यहां पर। अगर दोनों नहीं है तो इफ का मतलब है यहां पर अगर। तो बच्चे करते क्या हैं यहां पर, उनकी दिक्कत क्या आती है, बच्चे करते हैं राहुल या तो अध्यापक है या इंजीनियर है या दोनों ही नहीं है। अरे भैया इफ का मतलब या नहीं होता, अगर होता है। अगर दोनों नहीं है तो वो दोनों में से एक जरूर है। तो यहां पर नोट कट के, नोट बोथ कट के नाइदर आना था। एरर तो था भाई बहुत आसान, लेकिन मीनिंग में गड़बड़ आती है। और आपने अगर मीनिंग ये निकाला है अगर वाला तो बहुत बढ़िया, अगर जिन्होंने नहीं निकाला है ये वाला या लगा दिया था इफ की जगह पर, तो भाई आप कोशिश करिए, आपके सामने हाँ चीजें आ चुकी हैं, आगे से गड़बड़ मत करिएगा। ओके सर ये नाइदर बनेगा क्या, एक काम करिए आप इसको सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट मान लीजिए, एक कंजंक्शन लगी हुई एक और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट मान लीजिए। वैसे एक्चुअल में ये है if he is neither, actual में सेंटेंस यहां पर इफ के बाद ये लिखा हुआ है, लेकिन क्या है आप पेचीदा मत करिए, if conjunction है नाइदर, इसके बाद एक और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट मान लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। तो ये तो था अपने सामने डिस्ट्रीब्यूटिव टाइप का एडजेक्टिव। तो आज हमारे सामने डिस्ट्रीब्यूटिव भी हो गया है, एक एक करके बात करता है, कैसे करता है, ये चीजें भी हमने सीख ली हैं। धड़ा इस चीज का ध्यान रखना है हमने, इसके साथ नाउन कैसा आता है, वर्ब कैसे आती है, प्रोनाउन और एडजेक्टिव कैसे आते हैं, ये एरर कैसे आते हैं, आज हमने सीख, इन चीजों को सीख लिया।
ओके, तो बस आज के लिए इतना ही था। डिस्ट्रीब्यूटिव टाइप का एक छोटा टाइप का एक प्रोनाउन था। आगे जो है वो डेमोन्स्ट्रेटिव आएगा, थोड़ा सा बढ़िया कॉन्सेप्ट है। इसके बाद चीज़ें आपके सामने बेसिक फिर से स्टार्ट होने वाला है। उसके अंदर gerund, present participle, past participle, infinitive, इनके बारे में चर्चा होने वाली है, क्योंकि अब उसकी ज़रूरत आ चुकी है। वो वक्त आ चुका है कि आप लोगों को थोड़ा सा ज्ञान, मतलब हैवी ज्ञान आपको प्रोवाइड कराया जाए। तो आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगर क्लियर हुआ है तो कमेंट ओपन है भैया, अपनी राय जरूर लिखें कि आपको क्लियर हुआ है नहीं हुआ है, कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है। जब तक आप मुझे बताएंगे नहीं कि सर मुझे ये दिक्कत आ रही है, मुझे ऐसे समझ नहीं आया, तब तक मैं कैसे इम्प्रूव करूंगा वो चीज़ें, या फिर कैसे वो समझाने का तरीका आप लोगों के सामने लाऊंगा, क्योंकि आप मुझे बताएंगे नहीं तो। दूसरी चीज़, अगर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड कि क्या लिखा है पीडीएफ, पीडीएफ चाहिए तो क्या करना होगा, करना बड़ा सिंपल है। यहाँ पर इस वीडियो के आ, किसको कहते हैं उसको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा लिंक किसका, टेलीग्राम का और फेसबुक का, दो आपको लिंक मिलेंगे, दोनों पर जाके आप ज्वाइन कर लीजिए। अरे दोनों पे जाके आप ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहां पर इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और दोनों ही काम, दो काम आप इन इनके साथ मतलब चैनल के साथ, मतलब एक काम जो इन चैनल और वीडियो के साथ वो सेम कर सकते हैं वो है शेयर करने का, मतलब वीडियो को भी शेयर करिए और चैनल को भी शेयर करिए। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this video.